Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको macrame का एक पर्स बताऊंगी। इसके लिए मैंने वन कलर का cord यूज़ किया है और ये क्रिस्टल चाहिए आपको कुछ। मैंने ग्रीन कलर का मैंने यहाँ पे लिया है और एज यूजुअल लाइटर और सीजर। और ये कॉर्ड्स मैंने वन मीटर में काटा है। ये आपको अड़तालीस कॉर्ड्स चाहिए। ये मैंने वन मीटर में काटा है तो अड़तालीस कॉर्ड्स और कुछ बीड्स चाहिए। तो let's start. Friends, आपको एक कॉर्ड लेना है ऐसे और इसको सेंटर में लाना है और इसमें सिंपल सा एक नॉट लगाना है। ऐसे ही करके आपको पूरा अड़तालीस कॉर्ड्स को ऐसे ही करना है और टू करके कॉर्ड लेके सिंपल सा स्क्वायर not लगाना है बस। ऐसे करके आपको अड़तालीस कॉर्ड है हमारा, तो ऐसे करके आपको चौबीस आएगा। तो इसको सबको ऐसे एक्स्ट्रा ऐसे सबको ऐसे ज्वाइन करना है। तो मैं आपको ज्वाइन करना बताती हूँ। ये टू कॉर्ड लेना है और ये टू कॉर्ड लेना है, तो इसको यहाँ पे सिंपल सा स्क्वायर not ऐसे ही सबको ज्वाइन करना है टू टू करके कॉर्ड लेके। देखिए फ्रेंड्स, मैंने सब कॉर्ड को एक साथ ज्वाइन कर दिया है मैंने। और यहाँ पे फ्रेंड्स आपको बीच बीच में एक एक टू टू कॉर्ड लेके यहाँ पे क्रिस्टल आपको यहाँ पे लगाना है टू टू कॉर्ड के बीच में। यहाँ पे मैंने इस टू ये नॉट और ये नॉट के बीच में मैं यहाँ पे लगा रही हूँ और सिंपल सा स्क्वायर not लगा रही हूँ। ऐसे ही करके सबके बीच बीच में यहाँ पे आपको बीड्स फंसा के नॉट लगा देना है। ऐसे ही फ्रेंड्स पूरे में आपको बीच बीच में क्रिस्टल फंसा देना है। देखिए फ्रेंड्स, बीड्स लगाने के बाद आपको इसके नीचे और एक लाइन आपको बनाना है, सिंपल सा स्क्वायर not लगाना है बस।
देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे और एक लाइन बना रही हूँ। तो सिंपल सा है, बस इसके नीचे एक एक करके आपको नॉट लगाना है। तो दूसरा लाइन हमारा कंप्लीट हो जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, पूरे में मैंने टू लाइन किया है, वन टू। इसके बाद डिज़ाइन उठाना है। देखिए फ्रेंड्स, टू लाइन कंप्लीट करने के बाद आपको कोई भी थ्री not लेना है। फ्रेंड्स, कोई भी थ्री कॉर्ड लेके आपके इस, इसके बीच में थ्री कॉर्ड्स के बीच में टू कॉर्ड्स बनाना है और इसके नीचे वन कॉर्ड बना है बनाना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे बनाया फ्रेंड्स। आप कोई भी थ्री कॉर्ड्स ले सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मैंने थ्री के बीच में टू और फिर वन किया है। इसमें भी आपको ऐसा ही करना है, थ्री के बीच में टू और बाद में वन, और फिर से बाकी आपको ये थ्री इसके इसके साइड में जो थ्री कॉर्ड्स है उसको लेके भी ऐसा ही सेम बनाना है। तो पहले सब में ऐसे ही कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे टू कॉर्ड ले रही हूँ, यहाँ पे बना रही हूँ नॉट, और यहाँ पे और नीचे वन। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ऐसे बनाया है। तो अब आपको क्या करना है, इसका जो सेकंड कॉर्ड है वन टू, जो सेकंड कॉर्ड है उसको लेकर फ्रेंड्स पहले तो आपको ये दो हिस्सों में डिवाइड करना है। तो यहाँ पे आपको आ गया है सिक्स कॉर्ड और यहाँ पे सिक्स कॉर्ड आ गया है। तो अब ये सेकंड कॉर्ड लेकर आपको ये फोर में पाइपिंग करना है।
और इससे भी आपको पाइपिंग करना है। इस साइड पे हो गया। इस साइड पे भी सेम सेकेंड cord लेकर ही आपको फोर cord से पाइपिंग लगाना है और फिर फर्स्ट से आपको ऐसे करना है। तो हो गया है ये। तो सब में ही आप यही करें फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, ऐसा लाइन बनाने के बाद बीच बीच में आपको नोट्स लगानी होगी। तो मैं पहले इस साइड का टू और इस साइड का टू लूँगी, तो यहाँ पे एक स्क्वायर not लगा दूंगी। ठीक है फ्रेंड्स। और ये जो टू cord है और इस साइड का टू cord लेके मैं फिर से यहाँ पे स्क्वायर not लगाऊंगी। और इस साइड में ये जो टू cord है और ये टू cord लेके भी स्क्वायर not लगेगा। और यहाँ पे लास्ट में नीचे एक यहाँ पे। तो फ्रेंड्स सबके बीच में यहाँ पे भी आपको सेम, यहाँ पे भी सेम, सब में यहाँ पे ऐसे ही करके बनाना है आपको। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे बीड्स लगाना है, जैसे कि हमारा यहाँ पे आया है। तो इसके बीच में मैं ये क्रिस्टल लगाऊंगी।
यहाँ पे सब में यहाँ पे क्रिस्टल लगाना है बीच बीच में। ये बीच का जो टू कॉर्ड है उसको लेकर फ्रेंड्स यहाँ पे बीड्स लगाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो और एक कॉर्ड यहाँ पे आया था उसको लेके मैं ये फोर कॉर्ड से इस तरफ पाइपिंग करूँगी। इस तरफ हो गया है। अब जिस जिस कॉर्ड में मैंने बीट फंसाया था उससे मैं यहाँ पे फोर कॉर्ड से ही पाइपिंग करूँगी। फ्रेंड इस साइड पे भी आपको सेम ये फोर कॉर्ड में आपको इससे पाइपिंग करना है और इसका ये कॉर्ड लेकर यहाँ पे पाइपिंग करना है। और लास्ट में जो फोर कॉर्ड आया है इस साइड से टू और इस साइड से टू, यहाँ पे आपको बस एक स्क्वायर not लगा देना है। तो सब में फ्रेंड्स आपको यहाँ पे भी यहाँ पे भी यही करना है, सेम प्रोसेस। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ऐसे करने के नॉट लगाने के बाद यहाँ पे मैं नॉट लगाऊंगी। फिर से ये फोर कॉर्ड लेके बीच का और ये टू cord लेके यहाँ पे इस साइड पे लगाना है और ये टू cord लेके यहाँ पे टू cord लेके यहाँ पे एक नॉट लगाना है। इसमें भी सेम फ्रेंड्स, यहाँ पे फोर cord लेके यहाँ पे नॉट लगा लगाना है। देखिए फ्रेंड्स, ऐसे ही आपको पूरा कंप्लीट करना है और इसके बाद इसको फोल्ड करके जॉइन करना है। मेरे मेरे फ्रेंड्स मैंने मेरे चैनल में मेरे चैनल में मैंने बहुत सारा एंडिंग बताया है, तो आप चाहे तो उसमें देख सकते हैं। और एंड करने के बाद, जॉइन करने के बाद ये बैग कुछ इस तरह दिखेगा। ये बहुत सुंदर डिज़ाइन है और सिंपल भी है। तो मेरी वीडियो आपको अगर अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी न्यू वीडियो आपको जल्दी से मिले। ठीक है फ्रेंड्स, बाय बाय।